खमागणी किसान साथियों, मेरा नाम Gamer Singh Ranawat है और आप देख रहे हैं kheti kisani यूट्यूब चैनल। किसान साथियों, आपके काफ़ी सारे सवाल रहे हैं, काफ़ी सारे कमेंट रहे हैं कि आपकी बागवानी का क्या हुआ है, आपने पपीता बोई है तो उसका क्या रिजल्ट रहा है, आपने अमरूद बोए हैं तो उसका क्या रिजल्ट रहा है। तो वही बात करने वाले हैं आज इस वीडियो में। हकीकत बताऊंगा, कोई ऐसे बनावटी बताऊंगा नहीं और ये कोई कोई प्रमोशन वीडियो है नहीं, किसी नर्सरी का प्रमोशन है नहीं। जो हुआ है वो आपके साथ शेयर करूंगा। इसका सारांश ये है कि मेरी बागवानी पूरी तरह से बिगड़ चुकी है। ऐसा नहीं है कि बिल्कुल ख़राब हो गया, क्या रीज़न रहा है वो भी अपन बात करेंगे। फर्स्ट में मैं पपीता से लेकर बात करता हूँ, पूरी स्टोरी सुनाता हूँ आपको। कब बोई है, कब बड़ी हुई है, कितने महीने में पपीता लगने शुरू हो गई है और उसके बाद में अब क्या रिजल्ट रहा है। 15 अप्रैल 2020 को लॉकडाउन के समय में पपीता की बुवाई कर दी थी। नर्सरी से ही पौधे लेके आया था, अप्रॉक्सली थर्टी से थर्टी फाइव रुपीज़ पर पौधे के हिसाब से रहा था इसका। और उसके बाद में सारे लगा दिए, हकाई वकाई करके सब कुछ कर दिए और दो ढाई महीने में बहुत ही शानदार पपीता का गार्डन दिखना शुरू हो गया और फिर फूल आना भी शुरू हो गया और ढाई महीने में पपीता लगना भी शुरू हो गया। आप भी समझ सकते हैं कितनी खुशी होती है अगर अपनी मेहनत का फल मिलना शुरू होता है। ऐसा लगता है अब तो फल मिलने ही वाला है, लेकिन उस कुदरत से और नसीब से कोई नहीं बढ़ सकता है आगे। धीरे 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 काफ़ी सारी बीमारियां भी आनी शुरू हो गई। जैसे कि ये पौधे का पत्ता है तो यहाँ से सिकुड़ जाता है थोड़ा सा, जिसको अपन बोलते हैं लीफ कर्ल। काफ़ी सारी दवाइयाँ ला के भी छिड़की, काफ़ी सारे जैविक तरीके भी किए, सब कुछ करने के बाद पपीते अच्छे से लग गए। कच्चे पपीता काफ़ी सारे दिखना शुरू हो गया, पूरा गार्डन में पपीता ही पपीता, पपीता ही पपीता दिखना शुरू हो गया। ऐसा नहीं कह रहा हूँ कि अच्छे नहीं लगे, लगे भी अच्छे हैं, लेकिन हाँ जितना एक्सेप्टेशन था उतना प्रोडक्शन नहीं हुआ है। इसका रीज़न क्या था वो भी मैं आगे आपको बताऊंगा। अब बात करते हैं अपन की पपीता कैसे बिगड़ गया है। अच्छा चल रहा था सब कुछ, थोड़ी बहुत पकनी भी शुरू हो गई थी, सेलिंग भी शुरू हो गई थी। पपीता का मार्केट इस बार काफ़ी डाउन रहा है। फर्स्ट मैंने एक क्विंटल पपीता बेचा था, लगभग देख लीजिए आप पंद्रह रुपये प्रति किलो के हिसाब से।
फिर दूसरी बार बारह रुपये किलो, फिर दो तीन बार बेचने पे फिर दस रुपये किलो, फिर आठ रुपये किलो, फिर छः रुपये किलो तक भी पपीता बेचे। यानी कि कोरोना या कहो या फिर लॉकडाउन कहो या फिर ऐसा कहो कि किसी के पास पैसा है ही नहीं है। ये हालत मेरे गार्डन की नहीं हुई है, पूरे एरिया में जाके मैंने सर्वे की है, सभी का एक ही जवाब है कि इस बार पपीता का कोई डिमांड ही नहीं रहा है। इस बार पपीता कहाँ बेचे, सबसे बड़ी बात तो ये आ रही है। किसी को अगर कॉल करके बोलोगे ना मालिक को पपीता लेके आ रहा हूँ, कॉल ही काट देगा। ये हालत, क्योंकि मार्केट में इतनी पपीता आ गई, क्योंकि लॉकडाउन में बैठे बैठे सभी ने क्या किया, पपीता की बुआई की, सारे पपीता की बुआई कर दी। फिर उसके बाद में क्या हुआ, अच्छा साला चल रहा है, अच्छा खासा चल रहा था। एक दिन क्या हुआ, शीत लहर का झोंका आया। शाम को लगभग तीन चार बज रही थी, शीत लहर आनी शुरू हो गई। तो पापा ने बोला कि आज पाला गिरने वाला है। तो पाले के लिए जो भी दवाइयाँ हवाइयाँ छिड़काव करनी वो भी कर दी। उसके बाद फिर देसी जुगाड़ जो बोलते हैं, पुरानी जो बताते थे दादाजी, एक धुआँ करना चाहिए पूरे मतलब यहाँ पे खेत में, तो हमने क्या पूरे मतलब देख लो कि रात को भी हमने धुआँ भी कर दिया पूरी तरफ। लेकिन सुबह आकर देखा वापस तो कुछ रिजल्ट ऐसा दिखा कि चेहरे पे उदासी छा गई, यानी कि सारे के सारे पत्ते सिकुड़ने लग गए थे और पपीता के ऊपर जैसे अपने शरीर पर छाले हो जाते हैं वैसे होने लग गए थे, यानी कि पूरी पपीता पे पाला गिर गया था। मेरी बात नहीं कह रहा हूँ, पूरे एरिया की बात कर रहा हूँ मैं। जहां पर भी पपीता था, पपीता में सबसे ज़्यादा पाला लगता है। यानी कि जो सब्जी वर्गीय जो होते हैं, जैसे पपीता हो गया, बैंगन हो गया, टमाटर हो गया, ऐसी जो सब्जी वाले हैं जिसमें यानी कि ज़्यादा से ज़्यादा पानी की मात्रा होती है, उसमें पाला सबसे ज़्यादा लगता है। इसका रीज़न क्या है कि जैसे अंदर क्या पूरा पानी ही है, आप जैसे पपीता को खाओगे पानी ही पानी लगेगा उसमें। अब वो पानी क्या करेगा, जैसे कि रात को शीतलहर चल रही है यानी कि बर्फ गिर रहा है, तो उस पानी को क्या करेगा, वो जमा देगा, पूरा पानी जम जाएगा। फिर जैसे ही सूरज निकलना शुरू होगा, फिर वो वापस से मतलब अचानक से उसको गर्मी लगना शुरू होगी, तो वो क्या करता है अचानक मतलब सर्दी गर्मी दोनों मिलके वो क्या करता है, फिर उसको खराब कर देता है, पूरा गीला गीला कर देता है। ऊपर देखेंगे आप तो जैसे छाले हो गए हो वैसे हो जाता है, अंदर से दूध निकलना शुरू हो जाता है। तो ये होता है पाला गिरना।
पाला गिरना एक मतलब प्राकृतिक आपदा बोल सकते हैं अपन इसको। कहीं कहीं पर तो ऐसा होता है कि पाले से कोई भी फसल नहीं बचती है, चाहे गेहूं है, चना है, जो है, फल है, सब्जियां हैं, कुछ भी हो, कुछ भी नहीं बचता है। कहीं कहीं पर कम पाला पड़ता है, कहीं पर ज़्यादा पड़ता है। इसका भी मैंने ये रिजल्ट निकाला है कि जहाँ पर ज़मीन थोड़ी सी ऊंचाई की तरफ होती है तो वहाँ पर शीतलहर कम चलती है, तो वहाँ पर पाला कम गिरता है। लेकिन जहाँ जैसे मैं खड़ा हूँ वहाँ क्या थोड़ी सी ढलान में ज़मीन है, इधर से भी ऊंचाई है, इधर से भी ऊंचाई है, तो वहाँ पे क्या होगा, शीतलहर का झोंका सबसे ज़्यादा चलेगा, इस वजह से पाला गिरता है। अब उसके बाद में फिर वह चलो थोड़ी बहुत थोड़ी बहुत पपीता मतलब ख़राब होनी शुरू हुई, लेकिन काफ़ी सारी पपीता चलो हमने बेची है। जितना एक्सेप्टेशन था उतना तो नहीं बेच पाए, लेकिन थोड़ा बहुत थोड़ा बहुत चलो किया है उसका। अब बात आती है कि ऐसा क्या करे जो हम पाले से बच पाएँ, क्योंकि पाला हर साल गिरता है, आज की बात नहीं है, इस साल की बात नहीं है, हर साल गिरता है। कभी गेहूं खराब हो जाते हैं, कभी चने खराब हो जाते हैं। जैसे इस साल मैं बताता हूँ, चने भी खराब हो गए पूरे। चने छोटे छोटे मतलब पकने वाले होते हैं, पाला गिर जाता है, या चने के फूल आ रहे हैं, पाला गिर जाता है, उसकी कौपलें चल रही है, पाला गिर जाता है, तो वो भी ख़राब हो जाते हैं। तो ये रीज़न रहता है। जैसे अमरूद है, अमरूद की जो छोटी छोटी मतलब कौपल आ रही है, कलियाँ आ रही है वो छोटी छोटी, वो वहाँ से ख़राब हो जाती है। तो ये रीज़न रहता है। अब अगर अपन समय का ध्यान रखते हैं तो निश्चित रूप से अपन पाले से बच पाते हैं। यानी कि सबसे पहले ध्यान रखना होता है अपन को कि बुवाई कब करें। सही समय में अगर आप किसी फसल की बुवाई करते हैं तो आप पाले से बच सकते हैं। अगर आप पपीता की सोच रहे हैं तो आपको अभी बुवाई करना चाहिए। अभी का मतलब फरवरी या फिर फर्स्ट वीक मार्च, अगर आप इसमें बुवाई कर देते हैं तो आप निश्चित रूप से पाले से बच सकते हैं। क्यों? कि जब पपीता की पकना शुरू होगी तब यानी कि पाला गिरेगा ही नहीं, जल्दी पक जाएगी। यानी कि देख लीजिए आप दिसंबर महीने तक आपकी सारी पपीता पक के निकल जाएगी। इसलिए थोड़ा सा अगर जल्दी बोएंगे, ऐसे काफ़ी सारे बगीचे मैंने विजिट किए हैं जिनको पाला नहीं लगा। इसका रीज़न था कि पाला गिरने से पहले ही वो पपीता बिक चुकी थी। तो आप सही समय पे इसका बुवाई करें। उसके बाद में बीज का तो ऐसा कुछ नहीं है, जैसे अभी मैंने रेड लेडी सात सौ छियासी बीज की बुवाई की है। इसके बाद में भी जैसे काफ़ी सारी नई नई वैरायटी आ गई हैं, जैसे ग्रीन बेरी है, आइस बेरी है, यानी कि जो वायरस है ना, वायरस रहित वो भी काफ़ी सारी इसमें वैरायटी आ गई है, किस्म आ गई है, तो वो बीज भी आप बुवाई कर सकते हैं। अब देखो, मैं किसी मतलब नर्सरी की बुराई नहीं करूँगा यहाँ पर, लेकिन एक हकीकत मैं आपको बताने वाला हूँ। वैसे कोई नर्सरी वाला भी वहाँ मतलब बीज उगा के नहीं लाता है, जो लोकल नर्सरी होती है वो भी कहीं ना कहीं बाहर से ही खरीदता है। यानी कि आपके साथ जो फ्रॉड होता है वो लोकल नर्सरी से नहीं होता है, वो कहीं ना कहीं बाहर से ही फ्रॉड होता है। तो मेरा सजेशन तो ये है कि अगर आप बहुत मात्रा में अगर आप पौधे लगाने जा रहे हैं तो आप खुद उसकी नर्सरी तैयार कर लें। यानी कि लगभग आप देख लीजिए अभी तो टाइम निकल चुका है, आप जनवरी माह में आप लगा दें, इसके महीने सवा महीने का पौधा हो जाएगा, फिर आप इसकी बुवाई कर दें तो उससे काफ़ी आपको फ़ायदा रहेगा। यानी कि जैसे कि अगर 30 से 35 रुपये एक पौधे के ले रहे हैं तो वहीं पर आपको ये देख लीजिए कि मुश्किल से 10 से 12 रुपये भी एक पौधे का नहीं होगा और आप आराम से अच्छी क्वालिटी के, अच्छी किस्म के और आपकी इच्छा अनुसार आप वहाँ पे बीज को, पौधे को तैयार कर सकते हैं। तो इस तरह रहा है पूरा बगीचे का हाल जो आपको सुना दिया है। अभी कितनी पपीता लग रही है वो आप देख पा रहे हो, कैसा क्या है वो सब कुछ देख पा रहे हो। वीडियो थोड़ा लंबा हो जाएगा इसलिए मैं आगे वाले वीडियो में बताने वाला हूँ अमरूद के बारे में और एप्पल बेर के बारे में कि उसका क्या हाल हुआ है, कितने बड़े हुए हैं, एक साल में क्या कैसे हुआ है। तो आज का वीडियो यहीं तक। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि कोई पाले से बच पाए किसान, तो अपने लिए भी फ़ायदा और उसके लिए भी फ़ायदा है। तो चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करें, साथ में ही घंटी का निशान जरूर दबाएं। मिलते हैं अगले वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय भारत, जय राजस्थान, वंदे मातरम।